Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही होगी। आपको मैं एक चीज़ पहले ही क्लियर कर दूं, आज से 10 दिन के बाद लगने वाला है surya grahan, जो कि 2024 का आखिरी surya grahan होगा। आप सबके इतने सारे कमेंट्स आ रहे कि मैम ग्रहण का सही समय क्या है, क्या क्या करना चाहिए, क्या इंडिया में दिखेगा, कहाँ कहाँ लगने वाला है, क्या क्या सावधानी रखनी है और अगर सावधानी ना रखें तो क्या होगा। तो देखिए, सबसे पहले तो आप ये वीडियो आगे शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारी प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं जो कि ग्रहण को लेके बहुत ज़्यादा परेशान है कि ग्रहण एक्चुअल में कहाँ है। तो देखिए, मैं आपको हर एक वीडियो में सही जानकारी देती हूँ। अगर इंडिया में ग्रहण होगा तब भी आपको मैं क्लियरली बताती हूँ, अगर इंडिया में नहीं होगा तब भी मैं क्लियरली बताती हूँ अपनी वीडियोस में। आपने हर वीडियोस को इतना सारा प्यार दिया, सपोर्ट दिया, उसको तहे दिल से शुक्रिया। तो चैनल पे अगर नहीं होना तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि लेटेस्ट अपडेट मेरे चैनल की आपको रोजाना मिलती रहे। देखिए, साल 2024 में ना टोटल चार ग्रहण लगते थे, दो चंद्र ग्रहण लग चुके हैं और एक surya grahan लग चुका है। अब साल 2024 का आखिरी surya grahan लगेगा और जो surya grahan होता है बहुत ज़्यादा तेजस से भरा होता है। चंद्रमा के अकॉर्डिंग जो सूरज है उसके अंदर बहुत ज़्यादा तपस होती है और उसकी जो किरणें होती हैं चंद्रमा के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा सूर्य की तेज होती हैं। तो जब ग्रहण पड़ता है तो बोला जाता है उसकी जो नकारात्मक शक्ति होती है ना चंद्रमा के अकॉर्डिंग और ज़्यादा तेजस हो जाती हैं। इसीलिए surya grahan को बहुत ज़्यादा तपस वाला बोला जाता है, तेजस वाला बोला जाता है। गर्भवती महिला जो कि अभी आपकी स्टार्टिंग की जर्नी है प्रेगनेंसी की, चाहे पहला महीना, नौवां महीना, आठवां महीना, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स इसलिए आते हैं कि मैम मेरा फर्स्ट मंथ है तो क्या सावधानी रखें, सेकंड मंथ है तो क्या सावधानी रखें। तो देखिए, ग्रहण जब पड़ता है ना, चाहे वो चंद्रमा ग्रहण हो चाहे वो सूरज ग्रहण हो, कोई सा भी ग्रहण हो, गर्भवती महिला को सावधानी रखनी सबसे पहली बात तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, चाहे कोई सा भी मंथ हो। अब पहले बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे चंद्रमा जब चंद्र ग्रहण पड़ा था कि मैम हस्बैंड को भी सावधानी रखनी है कि या वाइफ को। देखिए, जो महिला प्रेग्नेंट होती है ना, सावधानी सिर्फ उसको ही रखनी होती है, हस्बैंड को रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपनी नॉर्मल दिनचर्या फॉलो कर सकते हैं। लेकिन जो प्रेग्नेंट वुमेन है जिसके पेट में नन्ही सी जान पल रही होती है, उसको पूरी सावधानी रखने की आवश्यकता होती है। साइंस तो इस चीज़ को नहीं मानती, लेकिन जो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हैं वो काफ़ी टाइम से इन चीज़ों को मानते हैं और करते आ रहे हैं कि ग्रहण जब भी पड़ता है तो बोला जाता है उसकी किरणें जो होती हैं बहुत ज़्यादा अशुद्ध होती हैं। उन्हीं किरणों से बेबी को बचाने के लिए पेट पर गेरू का लेप लगाया जाता है जब ग्रहण शुरू होता है। तो पहले मैं सही समय बता देती हूँ। साल 2024 का जो दूसरा और आखिरी surya grahan लगेगा वो 2 october को लगेगा। इंडिया के हिसाब से जो समय आ रहा है वो समय है रात के नौ बज के तेरह मिनट से ये ग्रहण शुरू होगा और तीन october को सुबह के समय तीन बज के सतारह मिनट पे ये खत्म होगा। अब आप सोच रहे इतना लंबा ग्रहण, देखिए रात में 12 बजे के बाद डेट चेंज हो जाती है। तो देखिए नौ बज के तेरह मिनट पे जब ग्रहण शुरू होगा तो होगा 2 october, लेकिन ये ग्रहण तीन बज के सतारह मिनट पे खत्म है, तो यानी कि 12 बजे के बाद डेट बदल गई, तो सुबह के समय ये ग्रहण खत्म हो जाएगा। अब बहुत सारी महिलाएं बोलेंगी ये तो बहुत छः सात घंटे का ग्रहण है, क्योंकि कुल अवधि जो इसकी आ रही है छः घंटे सतारह मिनट की आ रही है, तो इतने लंबे समय तक हम कैसे भूखे रहेंगे, कैसे प्यासे रहेंगे, क्या सावधानी रखने की ज़रूरत है। तो मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये ग्रहण रात में पड़ेगा तो आपने पहले ही खाना खा लेना है, पहले ही खाना बना लेना, घर के सारे काम जो होते हैं पहले ही कर लो। ग्रहण के समय में कोई भी काम नहीं किया जाता, ना ही झाड़ू, ना ही पोछा, ना ही बर्तन, इवन खाना भी बनाया नहीं जाता, खाना भी खाया नहीं जाता। तो पहले ही अपनी मेडिसिन ले लो, खाना पहले ही खा लो, और जैसे ही 9 बजे अपने पेट के ऊपर गेरू का लेप लगा लो, गेरू का या चंदन का, क्योंकि पहले बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे गेरू नहीं मिल रहा, नहीं मिलता कोई बात नहीं, चंदन का लेप लगा लो, चंदन भी नहीं मिलता तो गाय के गोबर का लेप लगा लो। गाय के गोबर में भी इतनी ज़्यादा सकारात्मक शक्ति होती है कि ग्रहण की नकारात्मक किरणों का असर पड़ने नहीं देगी। तो ये चीज़ें फॉलो ज़रूर करिएगा। अब मैं आपको बताती हूँ ये ग्रहण इंडिया में दृश्यमान है या नहीं। तो सबसे पहली बात तो इस साल जो भी ग्रहण लगे हैं ना वो इंडिया में दृश्यमान नहीं है। तो ये जो आखिरी ग्रहण है ये भी इंडिया में नहीं नज़र आ रहा है, ये बाहर की कंट्रीज़ में नज़र आ रहा है। तो इंडिया की जो महिलाएं मेरी वीडियो वॉच कर रहे हैं तो सबसे पहली बात तो अपने टेंशन को ख़त्म करें, क्योंकि इतने सारे रोज comment आते हैं कि मैम हम सावधानी रखें या ना रखें। तो देखिए अगर आप सावधानी रखोगे तब भी अच्छा है, नहीं रखोगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इंडिया में ये ग्रहण दृश्यमान नहीं है। लेकिन हमारे जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं ऐसा बोलते हैं कि धरती एक है, पृथ्वी एक है, चंद्रमा एक है, सूरज एक है। तो आप अगर सावधानी रखो तो अच्छी बात है, क्योंकि देखिए कहते हैं ना ग्रहण चाहे बाहर की कंट्री में हो या इंडिया में हो, हल्का फुल्का सा असर रहता है। तो अपने बच्चे की कहते हैं ना, अपने बच्चे की हेल्थ के लिए माँ कुछ भी कर जाती है। तो अगर आप एक दिन ये सावधानी रख लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वैसे भी रात में ग्रहण है, थोड़ी देर अगर जागोगे बाद में सो भी जाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इंडिया में ग्रहण दृश्यमान नहीं है। तो पैनिक बिल्कुल ना हो। ये वीडियो आगे शेयर ज़रूर करिएगा ताकि जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो परेशान ना हो, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बहनें हैं जो परेशान हैं कि मैम इतने लंबे समय तक हम कैसे रहेंगे, कैसे खाएंगे, कैसे पिएंगे। तो देखिए सावधानी रखना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बाहर की कंट्रीज़ में इसका असर है, इंडिया में नहीं है। ठीक है, तो जो बाहर से मेरी बहनें वीडियो देख रही हैं, प्रेग्नेंट है, उनको सावधानी रखनी ज़रूरी है। देखिए पेट के ऊपर गेरू का चंदन का लेप लगाइएगा जब ग्रहण शुरू हो। कैंची चाकू सुई से दूर रहिएगा, कोई भी तीखी नुकीली चीज़ आपके आप पास हो तो उसको पहले ही दूर कर दीजिएगा। कोई साड़ी में पिन है, कोई बालों में क्लिप है चुभने वाली, तो उसको पहले ही निकाल दीजिएगा। चश्मा लोहे का तो उसको पहले ही निकाल दीजिएगा। जिस रूम में आप स्टे करोगे, क्योंकि ग्रहण के समय में सिर्फ भगवान की पूजा आराधना की जाती है, तो उस रूम की खिड़कियां, दरवाजे, कुंडी अच्छे से बंद कर लीजिएगा ताकि जो चंद्र सूर्य का प्रकाश है वो रूम तक ना आए।
अब जब ये ग्रहण दृश्यमान होगा तो उस टाइम पे इंडिया में होगी चंद्रमा की रात और बाहर की कंट्रीज में होगा सूर्य। तो देखिए, जब सूर्य की तपस पड़ेगी धरती पर तो असर वहां की कंट्रीज पर रहेगा। हमारे इंडिया में चंद्रमा की किरणें पड़ेंगी तो सूरज ग्रहण का असर नहीं रहेगा। तो अगर आप नहीं भी रखते हो सावधानी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपके घर में ये रिवाज है कि आप सावधानी रखें, कहीं भी ग्रहण पड़ता है, अगर आप उसको नियमों को फॉलो करना चाहते हैं तो ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि हर कोई चाहता है कि मेरे इस दुनिया में जब बेबी आए तो वो सुरक्षित आए। आपने कई बच्चों को देखा होगा मानसिक तौर से वीक होते हैं, कमज़ोर होते हैं, तो बोला जाता है कि वो ग्रहण से ग्रसित होते हैं, कई बच्चे अंगहीन होते हैं, तो इन सब चीज़ों से डर लगता है। तो ऐसा बोला जाता है। हमारे हमारे घर में क्या होता है, मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो मेरी जब प्रेगनेंसी थी तो मेरे टाइम पर भी ग्रहण बाहर की कंट्रीज़ में था, लेकिन सावधानी मैंने पूरी रखी थी इंडिया में होने के बाद भी, क्योंकि घर में ऐसा बोला जाता है सूरज तो एक है, चंद्रमा एक है, पृथ्वी एक है, तो ग्रहण कहीं भी हो थोड़ा बहुत असर रहता है, तो सावधानी रखें। मेन जो सावधानी है ना, कैंची चाकू सुई से दूर रहना है, कोई भी तीखा नुकीला चीज़ों को आपने टच नहीं करना है, चाकू से सब्जी नहीं काटनी है, तड़का नहीं लगाना है, सुई धागा नहीं चलाना है, कैंची नहीं चलानी है। मेन सावधानी ये है। कंघी भी नहीं की जाती, जब ग्रहण शुरू होता है तो कंघी से भी दूर रहे, कंघी नहीं करनी है, खुजली ज़्यादा नहीं करनी है, सिर्फ भगवान का नाम जपना है। जिस आप रूम में स्टे करोगे उसमें सिर्फ भगवान का नाम, जिस भी देवी जिस भी देवता को मानते हो आप गीता पढ़ सकते हो, रामायण पढ़ सकते हो, ताकि आपका जो दिमाग है ना भजन सिमरन में रहे, आध्यात्मिक चीज़ों में रहे। ठीक है, माता रानी आपके बच्चे को सही सलामत इस दुनिया में रहे, मेरी यही दुआ है। और comment बॉक्स में जय माता की ज़रूर लिखिएगा। कहाँ से मेरी वीडियो वॉच कर रहे हो ये भी लिखना ना भूलिएगा, जिससे मुझे अनुमान रहे कि मेरी जो सब्सक्राइबर है कहाँ से देख रहे हैं। अगर बाहर की कंट्री से आप होगे तो मैं आपको ऑन the spot reply दूंगी, और अगर इंडिया से हो तो इंडिया में तो किसी भी कोने में इसका असर नहीं है, तो इंडिया की महिलाओं को परेशान नहीं होना है। और एक चीज़ बहुत सारे मेरे महिलाएं पूछ रही हैं comment बॉक्स में कि मैम सूतक काल कितने बजे लगेगा इस ग्रहण का, तो देखिए सूतक काल कब माना जाता है, जब इंडिया में ग्रहण का असर होता है। इस ग्रहण का असर इंडिया में नहीं है तो सूतक काल भी मान्य नहीं होगा, तो आपको सूतक काल के नियमों को भी फॉलो नहीं करना होगा। सूतक काल सूर्य ग्रहण में बारह घंटे पहले लगता है, तो जो बाहर की कंट्री से महिलाएं वीडियो देख रही हैं तो वहां पे बारह घंटे पहले सूतक काल लगेगा। सूतक काल में देखिए कोई नई वस्तु नहीं खरीदी जाती, आप घर से बाहर जा सकते हो, नॉर्मल घर के सारे काम कर सकते हो, बस कोई नई वस्तु, किसी से लेन देन, भगवान में मंदिर की पूजा, ये मतलब ऑब्वियस सी बात है सूतक काल में भगवान जो होते हैं ना, कहते हैं कि उनको ढक देना चाहिए, मंदिर के कपाट बंद कर देने चाहिए, बड़े बड़े मंदिर भी बंद हो जाते हैं सूतक काल में, तो ये चीज़ें होती हैं। बाकी सूतक काल में आप नॉर्मल दिनचर्या फॉलो कर सकते हो, सिर्फ भगवान की पूजा आराधना उस टाइम पे मंदिर में नहीं की जाती है, तो सिर्फ यही होता है सूतक काल। बाकी इंडिया में सूतक काल माने नहीं जाएगा, तो परेशान ना हो, आराम से रहें आप। I hope आपको इस वीडियो से बहुत सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। चैनल पर नए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को आगे शेयर जरूर करिएगा। और मैं ना जब भी ग्रहण लगेगा, 2 october को लगेगा, तो मैं 2 दिन पहले वीडियो अपलोड कर दूंगी, ताकि आपको मैं पहले ही बता दूं कि चंदन गेरू आप मार्केट से खरीद लाओ, ताकि आपको याद रहे, क्योंकि कई बार होता है ना काम में हम भूल जाते हैं, तो आपको रिमाइंड करवा दूंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलती हूँ किसी नए टॉपिक में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.